कि हैं आज हम बेटा अपने जो चप्टर है कर्बन एंडिस कंपाउंड उसके एंसीयार्टी कुश्चन को डिसक्स करेंगी ठीक है तो जो हमारे पास जो एंसीयार्टी कुश्चन है उसमें फिर्स कुश्चन है वट वुड वी दा इलेक्ट्रोन डोट स्टॉक्चर ओफ कार् यह तो इसिता का Souls का हमने लैट्रोन डोट स्ट्क्ट्र बनाना है और साथ भी हमने व नहीं बताना है इसका फॉर्मूला क्या बनेगा तो अब कार्बन भी और ओक्सिंजिinee ठीक है? तो कार्बन की लैट्रोन डोट बनाओंगे कार्बन के आवटर मोस्ट में 4 6 तो हमने 4 लगा अब दूसरा ऑक्सीजन है 지금은 में lado मिनेद्र원 ताहिए दू आथो जिरूप्स सिक्सित में कितने आप्टरों हो गए सिक्स हो गए 1 टू 3 456 अब ऑक्सिजन के पास 6 एलेक्टरोन है सिर्फ कितने क्यां साथ एक और और क्या पूरर हो गए बट कारबन के तो अब पूरे हुग नहीं ठीक है और ये क्या हो गया ये जो दूसरी oxygen थी ये भी stable हो गई और ये इस carbon के भी 8 electrons complete हो गई तो यहां से oxygen भी stable है carbon का भी octet पूरा हो गया और oxygen का भी octet पूरा हो गया तो फॉर्मूला यहां से क्या बन गया CO2 carbon dioxide दाइका उपलब क्या हो गया दो हो गई है ठीक है तो आपने इस तरीके से electron dot structure बनाने हैं एक्जाम में जरूर पूछे जाते हैं तो आपने इनके उपर जादा से जादा practice कर लें next question आता है हमारे पास what would be the electron dot structure of a molecule of sulfur which is made up of 8 atoms of sulfur हमने electron dot structure बनाना है sulfur molecule का और क्या कहता है कि उस sulfur molecule में 8 atoms होते हैं मतलब कि formula क्या हो गया S8 ठीक है आपको बता दू कि जो sulfur का जो structure होती है जो shape होती है वो shape कैसी होती है crown shape होती है ताज के जैसे मतलब कि 8 sulfur के atom कुछ इस तरीके से आपस में join किये होते हैं यहां पर sulfur दोसरा तीसरा चोता पांचवा सटा सात्वा और इस तरीके से तो हमने क्या करना है इनका electron dot structure बनाना है तो अब sulfur के atomic number क्या होता है 60 तो configuration क्या हो गया है 286 मतलब outermost में 6 electron चीए सिर्फ कितने electron और लेगा यह दो और लेगा और सारे के सारे sulfur ही है तो हमेशा क्या होगी यहां पर sharing होगी तो sharing कैसे करिंग बिटा जैसे यह sulfur होगया हमारे पास ठीक है यह six electron हो गए यह फिर दूसरा sulfur हो गया ठीक है तो यह क्या कर लेगा इसके साथ share कर लेगा इधर एक sulfur और भी ले दूगा मैं और क्या हो गया यह sulfur हो हो गए अना काउंट कर सकते हो वह बीच में लिए जो शेरिंग का इलेक्ट्रों था वह बीच में आ गया तो इसके कितने हो गई 1 2 3 4 5 6 7 अब ऐसे ही हमारे पास दूसरा सलफर ले लेंगे तो आप इस तरीके से 8 सलफर का यूज कर सकते हो है 1 2 3 4 5 6 7 और 8 इसी तरीके से आपने यहां पर इन सब की शेरिंग करवा देनी है ठीक है और इस तरीके से हमारा क्या बन जाएगा यह इलेक्ट्रों डोर्ड स्ट्रक्ट्चर आप बना दोगे ठीक है इसी तरीके से हमने यह अच्छे से इसको अरेंज कर देंगे कि यह क्या हुजाएगा हमारे पास यह पूरा का पूरा के स्तेयार हो ठीक है को गया ना सब के यह ओटेट पूरे हैं यह बन यह तूब यह 3, 4, 5, 6, 7, और यह 8, सभी का octet भी पूरा हो गया, और यह हमारे पास electron dot structure हो गया, इसको आप थोड़ा सा और अच्छे सर्क्टल के फोर्म में बना सकते हैं, और अगर आप यह भी बना के आओगे, तो भी गलत नहीं होगा, ठीक है, पर पोशिश करो, कि electron dot structure आप यही बना के अच्छा, ठीक है, next question आते हैं, हमारे पास, how many structural isomers can you draw from pentane, कि भाई, जो pentane है, उसके आप कितने isomers बना सकते हो, आपने सिखा होगा है कि भाई, isomers क्या होते हैं, तो iso का मतलब क्या था, same, और मर का मतलब unit, मतलब ऐसे compound, जिनका formula तो same रहेगा, बट जो उनकी properties हैं, व बनाने हैं, अब pent का मतलब क्या होता है, भी 5 carbon है, ठीक है, pent का मतलब याद है आपने world root, और ain का मतलब क्या होता है, single single bond है, तो single bond का मतलब alkane, तो 5 carbon के, alkane का formula क्या होता है, alkane का formula, cn, h2n, plus 2, pent का मतलब 5, तो n की value 5 put कर दूँगा, तो 5 put करते हैं, c5, h10, plus 2, 12, c5, h12, हमारे पास pentane बन गया, अब मुझे इस pentane के isomers बनाने हैं, कि इस pentane के कितने isomers आप बना सकते हो, मतलब कि formula यही होना चाहिए, carbon के भी 5 item होने चाहिए, hydrogen के 12 item होने चाहिए, और इस तरीके से कितने अलग-अलग compound बन सकते हैं, उतलब आप branch की form में बना सकते हो, chain की form में ब trust बनेगा हमारा, सबसे पहले तो मैं क्या बना दूँगा, chain की form में बना सकता हूँ, अना हरे carbon की तुम्हें चाहर balance की पूरी करनी है, यह ध्यान अपना और कुछ नहीं ध्यान अपना है, यह 5 carbon atom है, और हर carbon चाहर bond बनाएगा, जितने bond कम रह जाएं, उतने आप hydrogen को add कर सकते हो गया, अब दूसरा क्या बना सकता हूँ बेटा मैं, मैं क्या करूँ आप इसको branch की form में बना दिया, ध्यान क्या रखना है, यह total 5 carbon ही लेने हैं, और हरे carbon के सिर्फ 4 bond बनाने है, तो यह बन गया, तो अब इसमें longest chain कितने carbon की दिक्री बेटा, यह longest chain 4 carbon की हो गई, यह branch निकल आई, 3, 4, और 2 पे कौन हो गया, methyl, तो 2 methyl, 4 carbon के लिए, but, single bond के लिए in, 2 methyl, butane, तो यह हमारे पास answer आगया, अब और कोई बना सकते हो, बिल्कुल एग और बन सकता है, यहां से जब आप ध्यान से देखोगे, तो मैं branching बढ़ा सकता हूँ, सब आप उसकी naming करोगे, अगर naming अलग अलग आ रही है, तो मतलब की वो बिल्कुल सही है, अगर naming आपकी same आ गई, तो मतलब की एक तुमने गलत बना दिया, अब इसके naming क्या होगी, सबसे पहले तुम लोंगे, इस chain कितने carbon की बन गई, तीन carbon की बन गई, numbering दूआ ने इसको, 1, तो तू पे कौooh कों हो गई, दो मिथाइल, तो टू टू डाई मिथाईल, और क्या नाम आ गया, प्रोपेन, तू टू नाम आ गया, बन गई, अब और कोई बन सकता है, दिमाग में और कोई आ रहा हो, अब किसी दिमाँ में ये चल रहो हूँ है, बना सकते हैं, अब दिखने में अलग लग रहे ना बट जब आप इसकी नेमिंग करोगे नेमिंग करो आप इसको लोंगस चेंड कितने कार्बन की है इसको कम से कम नंबर देने हैं तो नंबर कहां से पीछे से और चार कार्बन के लिए टो तो ननों का नां क्या हो गया सेम हो गया तो मैं क्या कर सकता हूं में और एक को इगनोर करना पड़े का दोनों नहीं लिखोंगे तो तो सेम ही होगे ना आइसो मर्स में मुझे क्या लिखना है कि उनका फॉर्मूला तो सेम रहे बट जो कमपाउंड है वो अलग बने जाए तो फॉर्मूला तो सबका असे हैं जब आप इनके फॉर्मूले चर्कत रोगे तो सभी में पांच कार्बन एटम है 12 हाड्रोजन ए है ठीक है बट इन सब की प्रोपर्टीज क्या होगई अलग अलग तो पैंटेन की कितने कंपाउंड बने वान टू थ्री तो ऐसे कुश्चन से एक्जाम में जरूर पूछे जाएंगे आपसे तो आप ऐसे कुश्चन की जितने भी कुश्चन आपको बुक में मिलते हैं सब की प्रैक्स करना है नेक्स्ट कुश्चन आता है हमाएरे पास वत आर दा टू प्रोपर्टीज ओव कार्पन विच लीडस तो फूस नंबर ओफ कार्बन कंपाउंड वी सी अरांड इस मतलब की ऐसी प्रोपर्टी बताओ जिसकी वजह से कार्बन इतने सारे कंपाउंड बनात कि कार्बन की ऐसी कौन सी यूनिक प्रोपर्टी है जो कोई भी नहीं शो करता जिसकी वजह से वह एक अलग टाइप के अलग बनाता है इतने सारे कंपाउंड बना लेता है तो कौन-कौन सी प्रोपर्टी थी वर्सेटाइन नीचर कैटैनेशन कैटैनेशन आपको ध्यान हो हो लग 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 या थे परिटा मैं प्रोपरणी केटेनेशन हो सकता है मटिपल बोंडिंग हो सकता है यह वह सारे बना सकता है ना नेक्स क्या हो सकती एक यह ISO मर्ज बना लेता है तो यह जो चार प्रोपर्टी है यह चार प्रोपर्टी responsible होती है कि जो कार्बन है वो इतने सारे इतने ज़्यादा compound बनाता है तो पहली प्रोपर्टी catanation, catanation का मतलब क्या होगा tendency to form tendency to link with itself खुद के साथ ही जुड़ना और इस प्रोपर्टी की वज़े से वो बहुत सारे compound बनाता है मतलब कि वो chain की form बना सकता है वो branch form बना सकता है वो ring की form भी बना सकता है किसकी वज़े से catanation multiple bonding का मतलब क्या होगा कि carbonate ऐसा atom है जिसकी unique property है वो खुद के साथ single bond बनाए double बनाए, triple बनाए हाट टाइप के bond में खुश है हाट टाइप के bond में stable होता है वो दूसरे atom के साथ भी ऐसे करता है वो दूसरे के साथ single bond भी बना सकता है double में भी बना सकता है triple bond में भी easily exist करता है तो इसकी वज़े से जो number of compounds है वो बहुँ ज़्यादा हो जाते है next है tetra covalency कि जो carbon है उसकी valency 4 होती है, मतलब वो चार bond बनाता है, अब वो जब चार bond बनाएगा तो जब चारो atom एक जल से हो जाए या जब चारो atom से लग लग हो या कोई एक दू atom अलग हो जाए तो इस तरीके से क्या होगा next है हमारे पास isomeris की जो carbon है carbon compound है वो isomers बनाते हैं और इस isomer की वज़े से जो number of compound है वो भड़ जाते हैं आप यह आपने देखा कि जो आपने last question किया था pentane वाला pentane है तो एक compound है एक फोर्मूला है C5H12 बट उसके बहुत सारे compound बन जाते हैं तो वो सारे चीज़ यहां पर कह रहा है तो जो हमारे पास next question है वो कहता है कि what will be the formula and electron dot structure of cyclopentane कि जो हमारे पास cyclopentane है हमने उसका structure बनाना है ठीक है जो fifth question है हमारे पास cyclopentane अब जो cyclopentane है cycle की form में होगे न अब cycle का formula क्या होता है जो cycles के उनका formula alkene के जैसा होता है cn h2n यह हमने सिखा हुआ है पैंट का मतलब क्या हो गया कि n की value हमने 5 put कर नहीं है तो carbon cn है तो c5 हो गया और h2n 25 कितना हो गया यह 10 c5 h10 हो गया तो यह formula हमारे पास cyclopentane का अब क्या कहता है कि अब हमें इसका electron dot structure बनाना है cycle की form आपने अच्छे सी क्यूंगी है यह हो गई cycle form ठीक है अब hydrogen लगाने हरे carbon ने दो तो बोंड बनाएगे यह तो दो कौन हो जाएंगे hydrogen तो यह हो गया हमारे पास मैंने कहा था ना कि आप ऐसे structure भी बनाके आ सकते हो गलत नहीं होगा और अगर आपने दूसरी तरीके से बनाना है मतलब electron dot ही बनाना है तो क्या करोगे जैसे एक bond है इस एक bond में कितने electron होते हैं दो आप ऐसे दिखा दो तो यह भी क्या होगा बिलक तो यह क्या हो जगा electron dot structure of cyclopente तो यह हो गया हमारे पास है ठीक है यह हमारे पास और फॉर्मूला के आप बड़ेटा सी 5 अच्टेंग तो यह आपर हमारे 5 कुश्चन हो गए हैं जो नेक्स कुश्चन अब हम अपने नेक्स वीडियो में discuss करेंगे तब तक आप भी अपने आप से कुश्चन को study करोगे ठ आप मुझे वो सायन कर सकते हैं ओके थैंक यू